नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next9life. जैसे कि आप सभी देख रहे हैं कि BJP में शामिल हुई aparna yadav, जिनको काफी समय हो चुका है, लेकिन उसी बीच aparna yadav काफी समय से इंतजार कर रही हैं कि उन्हें टिकट मिले, लेकिन इस बार भी विधान परिषद में बड़ी नाराजगी फिर से aparna yadav को देखने को मिली है। जी हाँ, यहाँ सवाल उठता है कि क्या aparna yadav अब BJP से निराश हो सकती हैं, क्योंकि यूपी विधानसभा चुनाव में भी यही देखा गया, जहां उम्मीद जताई गई थी कि aparna yadav को बड़ा पद मिल सकता है, लेकिन aparna yadav को 2022 के विधानसभा चुनाव में एक बड़ा दुख का सामना करना पड़ा, जिसके बीच aparna yadav खुद जब योगी आदित्यनाथ सीएम बने थे उस बीच उस शपथ समारोह में शामिल नहीं हुई थी, जहां ये देखने को मिला था कि aparna yadav शायद BJP से नाराज हो चुकी है, लेकिन उसके बाद देखने को मिला कि aparna yadav को कोई बड़ा फर्क पड़ा ही नहीं। लेकिन इस बार फिर से जहां विधान परिषद में इंतजार किया जा रहा था कि aparna yadav को टिकट मिल सकता है, वही हर दिन कयास लगाए जा रहे थे कि aparna yadav को बड़ा तोहफा मिल सकता है, वहीं आज aparna yadav को बहुत बड़ा धोखा BJP ने दे दिया। जी हाँ, सिर्फ वो सात उम्मीदवार BJP ने उतारे हैं, लेकिन उसमें किसी भी में भी aparna yadav का नाम नहीं है। aparna yadav के लिए बहुत बड़ी हार आज साबित हुई। आप सबको बता दें, aparna yadav जब से BJP में शामिल हुई है, प्रचार प्रसार बहुत अच्छे से कर रही है, इसी के साथ मोदी और योगी के गुणगान गा रही है, लेकिन आज उन्हें BJP ने टिकट नहीं दिया। क्या इसके पीछे एक बड़ी वजह यह भी है कि अभी तक BJP सिर्फ aparna yadav को जांच करने की कोशिश कर रही है, और सिर्फ aparna yadav नहीं बल्कि ऐसे कई नेता हैं अभी तक BJP जिन्हें सिर्फ जांच रही है। हालांकि aparna yadav बहुत अच्छी तरीके से BJP को मानती है, अपने ससुर मुलायम सिंह यादव के बड़े आशीर्वाद के साथ वो BJP में शामिल हुई थी। यूपी विधानसभा चुनाव के पहले वो यहाँ पर आई थी, लेकिन आज दूसरी बार हार, दूसरी बार धोखा जो योगी, cmyogi से aparna yadav को मिला आज। अब इसमें देखने को ये मिलेगा कि क्या aparna yadav वो माफ कर पाएंगी या नहीं, या aparna yadav समझदारी से इस निर्णय को मानेंगी या नहीं, aparna yadav समझेंगी कि नहीं कि थोड़ा समय लगता है BJP में, पहले आपको अपनी ईमानदारी दिखानी पड़ती है और उसके बाद ही आपको बड़ी जिम्मेदारी या बड़ा पद सौंपा जाता है। aparna yadav को थोड़ा और समय चाहिए अपनी पहचान बनाने का। BJP में जिस तरह से उन्होंने अपनी पहचान बनाई, थोड़ी और पहचान अपनी बढ़ानी होगी, उसके बाद उनको जरूर एक बड़ा मौका मिल सकता है। लेकिन आज जिस तरह से BJP से धोखा aparna yadav को मिला है, टिकट न मिलके हो ही नहीं सकता कि समाजवादी पार्टी से इस पर भी एक बड़ा दावा जो है, बड़ा एक इस पे टोंट जो है वो राजनीति में चल सके। बी सपा पार्टी की तरफ से BJP पे बहुत जल्दी निशाना आने वाला है, निशाना साधने वाले हैं कि aparna yadav वहां तो गई लेकिन वहां जाकर भी उन्हें कोई पद नहीं मिला। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी में सिर्फ एक टिकट के लिए aparna yadav ने वो पार्टी छोड़ी है। हालांकि उन्होंने इंटरव्यू में ये बात बताई कि राष्ट्रवाद के लिए उन्होंने वो पार्टी छोड़ी है, BJP राष्ट्रवाद के लिए सोचती है, इसलिए मैं BJP में शामिल हुई हूँ। मुझे सिर्फ यहाँ रहकर जो है मुझे जो भी पद सौंपा जाएगा मैं ईमानदारी से काम करूंगी। और जिस तरह से आज टिकट नहीं मिला, देखने देखने वाली बात होगी aparna yadav का इस पे क्या रिएक्शन होता है। लगातार अपडेट्स aparna yadav को लेकर आप तक पहुंचाते रहेंगे, उसके लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए next9life।